हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हम आपको हमारी लाइफ के बारे में बताएंगे, हम पूरा दिन क्या करते हैं उसके बारे में बताएंगे। ये ब्लॉग स्टार्ट होता है हमारा मॉर्निंग से। हम मॉर्निंग में कौन से ब्रेकफास्ट करते हैं, हम नहीं करते एक्चुअली, हम बच्चों का लंच बॉक्स बनाते हैं। और यहाँ है ना USA में इस टाइप के लंच बॉक्स मिलते हैं बच्चों के लिए, इस टाइप पे भी मिलते हैं। और बड़े बच्चे हैं ना वो ऐसे ब्राउन बैग में ले जाते हैं ताकि वो खा के उसको फिर गार्बेज में डाल देते हैं इस तरह से। और ये हमने कैसे बनाया था सुबह सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग, तो ये सभी हमारी टिप्स हम आपसे शेयर कर रहे हैं। इस ब्लॉग में हम रेसिपी कम देंगे, बट हमारी लाइफस्टाइल के बारे में क्या करते हैं, कैसे लंच बनाते हैं, कैसे घर की देखभाल करते हैं, हम सब कुछ बताएंगे। तो यहाँ पे हमने बनाया था लंच के लिए, हमने खाया था फ्रूट चाट। इसको बोलते हैं fruits with granola on the top, means नीचे फ्रूट है, ऊपर कोई भी जात का योगर्ट है। तो ये फ्रूट चाट है। फिर हम घर के आके कितनी कप चाय पीते हैं वो भी हम आपको बताएंगे, कहाँ पे चाय पीते हैं। और फिर यहाँ का नज़ारा भी हम आपको बताएंगे। सो, पहले हम आपको ले जाएंगे हमारी मॉर्निंग से। तो ये यहाँ का नज़ारा है जो भी हम आपको ब्लॉग में बताएंगे। जब हम घूमने जाते हैं यहाँ पे कौन सा नज़ारा देखने को मिलता है वो सब कुछ हम आपको बताएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो आज हम लंच में खाए थे फ्रूट चाट। सो नीचे है स्ट्रॉबेरी, एप्पल्स और ऊपर योगर्ट है, कोई भी जात का योगर्ट। और यहाँ पे है ना ग्रेनोला मिलता है ना, तो वो हम डाल देते हैं, वो बहुत टेस्ट में अच्छा बना था। हम है ना आजकल लंच में यही खाते हैं क्योंकि है ना इससे स्किन आपकी इम्प्रूव हो जाती है। फिर हम Job पे गए थे और फिर Job पे आने के बाद हमारे सन के लिए हमने बनाया था मैक्सिकन केसरिया, जिसको आप बनाते हैं ब्लैक बीन्स के साथ। यहाँ पे ब्लैक बीन्स बहुत पॉपुलर है और ये है ना हेल्थ में भी बहुत अच्छा लगता है। और ये है ना हमारी टेक्निक है, हम है ना ऊपर सिराचा सॉस डाल लेते हैं, हॉट सॉस, ऊपर से चीज़ आती है जो हम यहाँ पे ना रेगुलर श्रेडेड चीज़ भी मिलती है, मीन्स श्रेड करी हुई, श्रेड मीन्स छोटे छोटे टुकड़े वाले भी चीज़ मिलती है और ब्लॉक भी मिलते हैं, हम ब्लॉक लाते हैं। और टाको सीजनिंग, बस ये आपको इतने ही इंग्रेडिएंट्स चाहिए। और एक है उसके साथ यहाँ पे है ना बरीडो मिलता है, ऐसा दिखता है, हमने बताते हैं, ऐसा आपको बरीटो मिलता है। वो फ्लावर का भी आता है और होल व्हीट का भी आता है, बट यहाँ पे स्टोर में ऐसा ही मिलता है, ऐसा हम लाते हैं क्योंकि बच्चों को ऐसा ही पसंद है। तो उसके अंदर ये सारे इंग्रेडिएंट्स, बीन्स है ना, सिराचा सॉस और चीज़ और टाको सीजनिंग, ये सब कुछ डाल के आपको नीचे एक लेयर रखना है और ऊपर से उसको ढक देना है, जैसे कि हम आपको वीडियो में बताते हैं। और उसको है ना दो साइड से तेल लगाकर क्रिस्पी कर देना है।
और जब आप प्रेस करोगे ना तो वो चिपक जाएगा। हम है ना बच्चों के स्कूल लंच के लिए यह देते हैं मोस्टली, और लंच पर लंच you know घर पे आने के बाद यही हम देते हैं। तो ये हम Job से आने के बाद हम चाय पीते हैं, हम यही कप में पीते हैं, हमको ये कप बहुत अच्छा लगता है। और अभी तो वेदर अच्छा था तो हम बाहर डेक पे जाके चाय पीते पी रहे थे हमारे स्विंग पे बैठ के। और ये देखिए ये कितने अच्छे प्लांट्स हैं ना हमारे पास। <laughs> ये बहुत अच्छा व्यू था। और ये देखिए फिर हमारे हस्बैंड आ गए घर में और उसके लिए हमने टी के साथ थोड़ा केसरिया बनाया था। वो उनका मेरे हस्बैंड का केसरिया बहुत नाइस एंड क्रिस्पी बना था, ये देख सकते हैं। ये टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है, आप भी बनाना, इसमें टाइम ज़रा भी नहीं लगता, थ्री टू फोर मिनट्स में हो जाता है ये। और फिर हमने बनाया था बरीटो के लिए, हमने तैयारी की थी, उसके लिए हमने बीन्स को सोक कर दिया था। तो ऐसे देखते हैं बीन्स सोक होने जा जाने के बाद। तो वो नेक्स्ट डे स्कूल के बाद का स्नैक था जो हमने बनाया था, पर हमने अब पिक्चर लेना भूल गए थे। तो ये बीन्स को है ना आप सोक करके ऐसे बनाना तो वो फूल जाएंगे, फिर पकने में टाइम नहीं लगता। तो वो हमने रखा था और प्रेशर कुकर में जल्दी से पक जाता है, क्योंकि हमको नेक्स्ट डे का भी सोचना है। नेक्स्ट डे हमने है ना हमारे सन के लिए वड़ा पाव बनाना था, तो ये अभी हमने बीन्स यहाँ पे रखे हैं और फिर हम ऊपर से है ना आलू को रख देते हैं ताकि हमारा नेक्स्ट डे है ना बटाका वड़ा का प्रोसेस हो जाएगा। हम है ना रात से ही बच्चों के लंच बॉक्स के बारे में सोच देते हैं, अदरवाइज़ मॉर्निंग में बहुत ही डिफ़िकल्ट पड़ता है। तो हम जब भी Dinner बनाते हैं ना लंच स्कूल से आने के बाद और स्कूल में लंच का पहले से ही हम तैयार कर देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं एक ही टाइम पे हम दो चीज़ रख देते हैं प्रेशर कुकर में, ताकि हमारा टाइम इतना वेस्ट नहीं हो जाएगा और किचन में हम फटाफट काम करके फिर वॉक पे भी जा सकते हैं।
हमको है ना सुबह जल्दी निकलना पड़ता है, लाइक सेवन थर्टी सुबह के सात सवा you know seven fifteen seven thirty को हमको निकल जाना पड़ता है। इसलिए तैयारी बहुत ज़रूरी है, बच्चों को भी लंच लेना पड़ता है और घर के भी काम रहते हैं। तो हम शाम को ही Job पर से आने के बाद ही कई काम हम पता देते हैं, मीन्स फिनिश कर देते हैं। और ये मेन टास्क है बच्चों का लंच बॉक्स, शाम का Dinner और स्कूल से आने के बाद क्या, हमारा को तो कुछ नहीं बट बच्चों का हो जाना चाहिए। तो ये हम प्रेप कर रहे हैं।
और फिर सुबह के you know चाय के पॉट्स एंड पैन्स एंड हमारा कप्स, ये सब कुछ हम डिश वॉशर में रख देते हैं। यहाँ पे ऐसा होता है dish washer top side and the bottom side पर आपको है ना सभी पॉट्स एंड पैन्स क्लीन करके रखना पड़ता है ताकि क्लीन हो तो वो ज़्यादा क्लीन हो जाएगा, आज डर्टी हो गया ना तो वो नहीं क्लीन होता। ऐसा होता है यहाँ का डिश वॉशर। तो हम सब कुछ प्रॉपरली धो के उसके अंदर पानी से धो के रख रहे हैं और उसको ऐसे ही रखना है, प्रॉपर असेंबली करना है ताकि पानी में प्रॉपर से धुल जाए डिश वॉशर में। ये डिश वॉशर में आपको सोप ला के you know soap डाल के वॉश कर देना है और उसमें ड्राई भी हो जाते हैं क्योंकि आ, अंदर है ना गर्म हवा भी आती आती है, इससे ड्राई हो जाते हैं। तो एवरी लाइक एवरी डे हमको डिश वॉशर चालू करना पड़ता है। तो ये हम बॉटम कंपार्टमेंट जहाँ स्पून जाती है वो हम रख रहे हैं। और यहाँ पे हमने साइन भी बनाई है डर्टी एंड क्लीन ताकि सबको पता चले। और जो हैवी पॉट्स एंड पैन्स है उसको हम ये डिटर्जेंट डाल के धोते हैं ताकि हमारे पॉट्स एंड पैन शाइनी हो जाए। ये हमने बीन्स को सोक करा था ना, वो कंटेनर था, तो इसको प्रॉपरली धो के हम रख देंगे ताकि हमारा काम फटाफट से फिनिश हो जाएगा। अगर आप है ना पॉट्स में ऐसे ही कलेक्ट करोगे ना पेंट्स एंड पॉट्स तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो आप जब भी टाइम मिले ना तो एटलीस्ट USA में ऐसा होता है, इंडिया में तो मेड्स होते हैं सबके पास, हमें तो फटाफट से you know काम करना पड़ता है। तो हम फटाफट से ये क्लीन कर देते हैं, फिर हम बाद में आपको हमारा नज़ारा बताएंगे। स्पेशली बिग पॉट्स होते हैं ना वही हम हाथ से धोते हैं, बाकी का जो कांच का होता है ना स्पून्स, कप्स, बाउल, वो सब कुछ डिश वॉशर में जाता है। और क्योंकि हमने वो पाउडर डाला था ना बिगिनिंग में बताया, देखा था ना आपने, वो पाउडर से ये चमकता ज़्यादा है। तो ये हम प्रोसेस फिनिश कर ले रहे हैं। अब हम शाम को छः बजे वॉक करने के लिए निकले थे। आप देख सकते हैं बाहर का नज़ारा, इसको फॉल कलर बोलते हैं, जहाँ पे ग्रीन लीव्स है ना वो पिंकिश ऑरेंजिश टाइप पे हो जाते हैं। तो ऐसा आपको नज़ारा मिलने को मिलेगा। और जब भी आप वॉक पे जाते हैं ना बहुत अच्छा लगता है। <laughs> तो इसलिए, और वेदर भी थोड़ा अच्छा था ना उस दिन, उस दिन हमको जैकेट की भी पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और देख सकते हैं कितने अच्छे फॉल कलर्स दिख रहे हैं ना। यहाँ पे है ना एक्चुअली पार्क है, नॉट पार्क बट एक स्पेशल लोकेशन है जहाँ पे आप पूरे के पूरे फॉल कलर देख सकते हैं। पर आप लोकली भी ऐसे देख सकते हैं, कहाँ पे स्पेशल जगह पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये देखिए फॉल्स में है ना ये लीव्स आपको रास्ते पे दिखेंगे।
और you know यहाँ पे जो क्लीनर्स आते हैं ना, वो ट्रक लेके वो साफ़ करते हैं। ये है हैलोवीन का नज़ारा और ये है लेक। यहाँ का लेक बहुत ही सुंदर है। हम है ना समटाइम्स पूरा लेक चलते हैं समर में, पर अभी तो हमारे पास टाइम नहीं है, इसलिए हम आधा ही लेक जाते हैं। ये देखिए, ये शाम का नज़ारा कितना अच्छा लगता है ना यहाँ पे। यहाँ पे है ना बेंचेस भी है जहाँ पे आप बैठ सकते हैं और वेदर को एंजॉय कर सकते हैं। ये देखने में बड़ा ही ब्यूटीफुल लगता है। और ये यहाँ का बीच है, लोकल बीच, और यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चों के लिए स्विंग स्लाइड सब कुछ बनाया है। फिर हम घर आ गए और हमने बनाया था गुजराती स्टाइल रसा वाला मग with rotla and mango with some pickle on the top. और हमने डिज़र्ट में खाया था स्ट्रॉबेरी। हमने आपको पहले बताया था हमने आलमंड योगर्ट बाय किया था, वो पूरे के पूरा फिनिश हो गया, तो हम जस्ट स्ट्रॉबेरी ही खाया। और ये नेक्स्ट डे बच्चों के लंच बॉक्स के लिए, क्योंकि हमने वड़ा पाव की फीलिंग और एवरीथिंग लास्ट नाइट को बना दिया था, इसलिए सुबह सुबह है ना हमको बस फ्राई ही करना था। और ये बैटर भी हमने रात को ही तैयार करके फ्रिज में रख दिया था। हम बैटर और बटाका वड़ा ऐसे फोल्ड करके रख देते हैं फ्रिज में, और सुबह मॉर्निंग में हम उठकर एक साइड पे चाय बनाते हैं और एक साइड पे वड़ा पाव बनाते हैं। और ऐसे हमने रख दिया। मेरे सन को चटनी पसंद नहीं है, उसको ऐसे ही पसंद पसंद है, सो जो उनको पसंद है वो हम पैक करते हैं, जो नहीं पसंद वो हम भूल से भी पैक नहीं करते। और ये एक्स्ट्रा हमको किसी को खाना हो सुबह सुबह तो हम खा लेंगे। ये दो एक्स्ट्रा वड़ा हमारा है। और ये दो वड़ा पाव है ना, वो हमने ब्राउन बैग में पैक कर दिए, क्योंकि मेरे सन के बुक बैग में इतनी जगह नहीं कि लंच बॉक्स दे सके। और ये हमारा आज का ब्लॉग था। आई होप आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching, bye.